दोस्तों, भारतीय टीम ने border gavaskar trophy के पहले टेस्ट में ऑस्ट्रेलियाई टीम को बुरी तरह हरा दिया है। टीम इंडिया ने नागपुर में खेला गया पहला टेस्ट मैच तीन दिन के अंदर ही अपने नाम किया और चार मैचों की सीरीज में एक शून्य की बढ़त बनाई। पहली पारी के स्कोर के आधार पर 223 रनों से पिछड़ने के बाद ऑस्ट्रेलिया दूसरी पारी में महज इक्यानवे रनों पर सिमट गई। इसी कारण कंगारू टीम यह मुकाबला पारी और 132 रनों से हार गई। मैच के तीसरे दिन कल की नाबाद जोड़ी axar patel और ravindra jadeja बल्लेबाजी करने उतरे। भारत ने दूसरे दिन के स्कोर सात विकेट के नुकसान पर 321 रनों से आगे खेलना शुरू किया, लेकिन भारत को पहला झटका ravindra jadeja के रूप में बहुत जल्दी लग गया। जडेजा अपने ओवरनाइट स्कोर में मात्र चार रन का इजाफा कर पाए और सत्तर रनों के स्कोर पर टॉड मर्फी की गेंद को भांप नहीं पाए। जडेजा ने उस गेंद को खेलने की कोशिश नहीं की। जडेजा ने सोचा शायद गेंद टर्न होगी, लेकिन गेंद सीधे स्टंप पर जा लगी। इसके बाद बल्लेबाजी करने आई मोहम्मद shami ने axar patel का शानदार साथ देते हुए भारतीय पारी को आगे बढ़ाया। दोनों ने मिलकर ऑस्ट्रेलिया गेंदबाजों को विकेट के लिए तरसा दिया। मोहम्मद shami ने लंबे छक्के लगाकर दर्शकों का खूब मनोरंजन किया। मोहम्मद shami सैंतीस रन बनाकर टॉड मर्फी का सातवां शिकार बने। भारत ने 240 रनों पर सात विकेट खो दिए थे। इसके बाद लग रहा था कि भारत की बढ़त सौ रनों की आसपास ही रुक जाएगी, लेकिन आखिरी के तीन विकेट ने कमाल कर दिया। सातवें विकेट के लिए ravindra jadeja और axar patel ने अट्ठासी रनों की साझेदारी बनाई। तीसरे दिन की शुरुआत में जडेजा सत्तर रन बनाकर मर्फी की गेंद पर बोल्ड हो गए। इसके बाद मोहम्मद shami ने axar patel का साथ निभाया। दोनों के बीच नौवें विकेट के लिए बावन रनों की साझेदारी हुई। इसमें shami ने सैंतीस रनों का योगदान दिया। इस पारी में उन्होंने दो चौके और तीन छक्के मारे। आखिरी विकेट के लिए अक्षर और सिराज ने बीस रन जोड़े और टीम को चार सौ रनों तक पहुंचा दिया। चौरासी रन बनाकर axar patel आखिरी विकेट के रूप में पैट कमिंस का शिकार बने। एक सौ चौहत्तर गेंदों की इस पारी में अक्षर ने दस चौके और एक छक्का मारा। ऑस्ट्रेलिया के लिए डेब्यू मैच खेल रहे टॉड मर्फी ने सात बल्लेबाजों को आउट किया। सैंतालीस ओवर के स्पेल में उन्होंने एक सौ चौबीस रन खर्च किए। यह डेब्यू टेस्ट पारी में किसी भी ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाज का तीसरा बेस्ट प्रदर्शन है। बॉब मैसी ने उन्नीस सौ बहत्तर में चौरासी रन देकर आठ विकेट लिए थे। वहीं दो हज़ार आठ नौ में इसी मैदान पर जेसन क्रेजा ने भारत के खिलाफ दो सौ पंद्रह रन देकर आठ बल्लेबाजों को आउट किया था। वहीं दूसरी पारी में बल्लेबाजी करने उतरी ऑस्ट्रेलियाई टीम की शुरुआत एक बार फिर खराब रही। ऑस्ट्रेलिया के सलामी बल्लेबाज उस्मान ख्वाजा पारी के दूसरे ही ओवर में रविचंद्रन अश्विन की गेंद को ड्राइव करने के चक्कर में स्लिप में कोहली को कैच थमा बैठे। ख्वाजा मात्र पाँच रन बनाकर आउट हुए। इसके बाद बल्लेबाजी करने आए मानस लाबुशेन ने डेविड वार्नर के साथ मिलकर ऑस्ट्रेलियाई पारी को संभालने की कोशिश की, लेकिन ravindra jadeja की शानदार गेंद पर मानस लाबुशेन एलबीडब्ल्यू आउट हो गए। छब्बीस रनों पर दो विकेट गिर जाने के बाद अश्विन की फिरकी में कंगारू टीम ऐसी फंसी कि एक के बाद एक लगातार विकेट खोते गए। ऑस्ट्रेलिया की हालत का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि उनके छह बल्लेबाज तो दहाई का आंकड़ा भी नहीं छू पाए। रविचंद्रन अश्विन ने बारह ओवर में तीन मेडन रखते हुए सैंतीस रन देकर पाँच विकेट लिए। वहीं ravindra jadeja और मोहम्मद shami को दो दो विकेट मिले। इससे पहले टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी ऑस्ट्रेलिया की शुरुआत बेहद खराब रही।
दो रन के स्कोर पर दोनों सलामी बल्लेबाज पवेलियन लौट गए। इसके बाद लाबुशेन और स्मिथ ने बयासी रन की साझेदारी कर पारी को संभाला, लेकिन जडेजा ने लंच के बाद अपना कहर बरपाया। उन्होंने पाँच विकेट लेकर ऑस्ट्रेलिया को बैकफुट पर धकेल दिया। अश्विन ने भी तीन विकेट लिए और ऑस्ट्रेलिया की टीम 177 रन पर सिमट गई। मानस लाबुशेन ने सबसे ज़्यादा उनचास रन बनाए। जवाब में भारतीय टीम को कप्तान रोहित शर्मा ने अच्छी शुरुआत दी। हालाँकि दूसरे छोर से कोई भी बल्लेबाज लंबे समय तक पिच पर नहीं टिक पाया, लेकिन रोहित ने रन बनाना जारी रखा। भारतीय कप्तान ने एक सौ इकहत्तर गेंदों पर टेस्ट में अपनी नौवीं सेंचुरी पूरी की। यह कप्तान के रूप में उनका पहला शतक है। 212 गेंदों पर 120 रनों की पारी खेलने के बाद रोहित कमिंस की गेंद पर आउट हुए। उन्होंने 15 चौके और दो छक्के मारे, लेकिन केएल राहुल 20, virat kohli 12, चेतेश्वर पुजारा 7, surya kumar yadav 8 और भरत 8 रन बनाकर सस्ते में पवेलियन लौट गए। रविंद्र जडेजा को मैच में उनके ऑलराउंड प्रदर्शन के लिए मैन ऑफ द मैच के पुरस्कार से नवाजा गया।